नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडियन एयरफोर्स के पास बहुत से फाइटर जेट है, इंडियन नेवी के पास भी मिग 29 फाइटर जेट है। तो ऐसे में दोस्तों, जब हम बात करते हैं मिग 29 की, तो इसे बड़े हल्के में लिया जाता है, जबकि दोस्तों ये बहुत ही कैपेबल फाइटर जेट है। हालाँकि शुरुआत के अंदर इसके अंदर बहुत सी कमियाँ रही हैं, लेकिन अभी ऐसा नहीं है और इसे अपग्रेड किया जा रहा है। आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, मिकोयान मिग 29 इंडिया की सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस है सुखोई 30 एमकेआई के बाद में, और इसके अलावा ये दुनिया का पहला एयरक्राफ्ट है जिसने थ्रस्ट वेक्टरिंग सिस्टम को अपनाया था और इंडिया ने इसे सबसे पहले उन्नीस के अंदर हासिल किया था। और इतना समय बीतने के बाद, इतना पुराना होने के बावजूद दोस्तों ये फाइटर जेट आज भी इसके बाद में आने वाले कई फाइटर जेट से बहुत ही ज्यादा अच्छा है। और दोस्तों इंडिया ने मिग 29 को स्पेशली इसलिए खरीदा था क्योंकि उसे Pakistan के F-16 फाइटर जेट से मुकाबला करना था, जो Pakistan ने उन्नीस सौ तिरासी में खरीद लिए थे। और मिग 29 एक ट्विन इंजन फाइटर जेट है जिसे मिकोयान कॉरपोरेशन ने बनाया है, जो सोवियत यूनियन के समय से बिलोंग करती है। और इंडियन एयरफोर्स इसका पहला इंटरनेशनल कस्टमर था जिसने डिजाइन फेज के अंदर ही इसे खरीदने का फैसला कर लिया था। और आज दोस्तों 35 साल बीतने के बाद भी इंडिया इसे ऑपरेट कर रहा है। और साथ ही दोस्तों इंडिया ने फैसला किया है इसे मिग 29 यूपीजी स्टैंडर्ड तक अपग्रेड करने का। तो ये मुख्य अपग्रेड जो होंगे दोस्तों, उसके अंदर पहला नाम आता है रडार का। और दोस्तों जो नया रडार इसके अंदर इस्तेमाल किया जाएगा वो है झूक M E A S A radar, जो मिग 29 को नई कैपेबिलिटी देगा, स्पेशली ग्राउंड मैपिंग की। और सिंपल वर्ड के अंदर अगर कहा जाए तो नया रडार इसको एयर टू ग्राउंड मिशन के लिए ज़्यादा एफिशिएंट बनाएगा। और साथ ही दोस्तों ये 10 ऑब्जेक्ट को ट्रैक कर पाएगा और 4 को एक साथ में एंगेज भी कर पाएगा। और इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें इसके इंजन की, तो इसके अंदर Klimov R D thirty three engine का इस्तेमाल होता है। इस इंजन को भी अपग्रेड किया गया है स्पेशली इसलिए ताकि इसकी लाइफ भी बढ़ सके और साथ ही इसके अंदर जो स्मोक की प्रॉब्लम आती थी वो भी ना रहे। और इसीलिए अब इस इंजन को R D thirty three series three का इंजन भी बोला जा रहा है। और अब इसका थ्रस्ट टू वेट रेशो भी एक हो गया है, जिससे दोस्तों ये ज़्यादा फुर्तीला हो गया है, एजिलिटी इसकी बढ़ गई है। वहीं दोस्तों अगर इसके थ्रस्ट की बात करें तो ये 88 किलो न्यूटन का थ्रस्ट पैदा करता है और यही कारण है कि ये फुल वर्टिकल टेक ऑफ कर सकता है। और दोस्तों अगर हम बात करें रेंज की, तो इसके अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही रेंज की थी, इसकी रेंज ज़्यादा नहीं थी, लेकिन अब इसे डबल कर दिया गया है। और उसका कारण है एक तो इसके अंदर दोस्तों एयर टू एयर रिफ्यूलिंग की व्यवस्था कर दी गई है और साथ ही इसके अंदर अब एक्सटर्नल फ्यूल टैंक भी कैरी किया जा सकता है। और अब दोस्तों ये कॉम्बैट जोन के अंदर पाँच से छह घंटे तक लगातार काम कर सकता है और बहुत ज़्यादा डेडली हो गया है। और इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें जैमिंग कैपेबिलिटी की, जिसके अंदर दुश्मन देश की मिसाइल को या फिर दूसरे फाइटर जेट के सिस्टम को जैम करना होता है तो वो दोस्तों इसके अंदर इतनी ही है जितनी यूरो फाइटर टाइफून के अंदर है, क्योंकि इसके अंदर E L T five six eight बहुत ही एडवांस जैमिंग पोड लगे हुए हैं। तो दोस्तों अब कहने का केवल इतना सा मतलब है कि मिग 29 से मिग 29 यूपीजी स्टैंडर्ड तक जाने से इसकी कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और दोस्तों आने वाले समय में ये और ज़्यादा बढ़ेगी क्योंकि इसके अंदर ब्रह्मोस एनजी और अस्त्रा बीवीआर मिसाइल भी लगाई जाएगी। और ड्यूल इंजन होने की वजह से इसकी मिनोवरेबिलिटी भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है और ये युद्ध के समय में किसी भी पाकिस्तानी और चाइनीज़ फाइटर जेट से मुकाबला बड़ी आसानी से कर सकता है। और यही कारण है कि दोस्तों न केवल इंडिया इसे अपग्रेड कर रहा है, बल्कि 21 और मिग 29 रशिया से खरीद रहा है लेटेस्ट वाले। धन्यवाद, जय हिंद।